तो टॉपिक है आहरण पर ब्याज। आहरण पर ब्याज बहुत ही सरल होता है, पर कंडीशन क्या है? यहाँ पर कंडीशन दो तरह से है, जिसका पहला कंडीशन है अगर आहरण वर्ष के प्रथम माह के मध्य में की जाए, सॉरी मध्य में की जाए, प्रथम में की जाए या अंत में की जाए, तो अगर कोई आहरण को माह के प्रथम तारीख में करेगा तो उसको साढ़े छः महीने का ह्रास देना पड़ेगा, मतलब ब्याज देना पड़ेगा। और अगर कोई माह के मध्य में करेगा तो सिर्फ छः महीने का ह्रास देगा, मतलब ब्याज देगा, आहरण पर ब्याज। और अगर वो वर्ष, अ, अ, माह के अंत में आहरण करता है तो उसको साढ़े पाँच महीने का ब्याज देना पड़ेगा। तो ये तो तीन कंडीशन थे जहां पर कितने महीने का देना पड़ेगा वो मैंने यहाँ लिख दिया है। इसको आप याद कर लीजिए कि अंत में साढ़े पाँच महीने का, प्रथम में साढ़े छः महीने का और मध्य में सिर्फ छः महीने का। अब एक मैंने एग्जाम्पल लिखा, एग्जाम्पल नंबर ये आठ है, उदाहरण आप सॉरी अट्ठारह को देख लीजिए बुक में, नहीं तो फिर यहाँ देखिए। शॉर्ट में आहरण राशि यहाँ बीस हज़ार रुपये है प्रति माह, ब्याज की दर है वो आठ परसेंट वार्षिक है। अगर माह के प्रथम में आहरण की जाती है तो फर्स्ट कंडीशन अनुसार ये कैसे बनेगा वो मैं आपको बता रहा हूँ, तो ध्यान से देखिएगा। स्टार्ट करते हैं। अगर कोई माह के प्रथम में आहरण करता है तो उसका जो आहरण पर ब्याज निकलेगा वो कुछ इस तरह से निकलेगा। आहरण राशि जो कि कितना है बीस हज़ार रुपये है, इसमें हमेशा आपको बारह का गुणा करना है क्योंकि प्रति माह उतने का आहरण, आहरण हुआ है। उसके बाद आप लिखेंगे ब्याज की दर जो कि है आठ बटे आठ, आठ परसेंट आठ बटे सौ। उसके बाद आपको एक बटे बारह सब में लिखना है। उसके बाद फिर ये जो कंडीशन होते हैं उनको ऐड करना है। तो यहाँ पर साढ़े छः महीने का लगेगा तो छः दूनी बारह में एक जोड़ेंगे तेरह बटे दो। तो अब इनको सॉल्व करना है और देखना है कितना हमारा ब्याज आ रहा है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। अ, सबसे पहले आप इसको गुणा करेंगे तो एक स्टेप इसको और कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा दो लाख चालीस हज़ार रुपये, ठीक है। बारह दूनी चौबीस, बाकी का जीरो का जीरो उतर गया। यहाँ पर हम कट के इसको नीचे ला सकते हैं, तो जो जो कटना काट लेते हैं, तो दो एकम दो, दो चौक आठ, चार एकम चार, चार तिया बारह, और ऊपर में कुछ नहीं सिर्फ तेरह है, नीचे में सौ और तीन है, सौ और तीन, ठीक है। ऊपर की ये दोनों संख्या कट गई, तेरह का तेरह, तीन का तीन, सौ का सौ, तो दो जीरो से दो जीरो कट गए, तीन से एक कट जाएगा, तीन एकम तीन, तीन अट्ठे चौबीस। अब आठ सौ बचा, कितना बचा है आठ सौ, इसमें गुणा करना है तेरह का, तो तेरह अट्ठे एक सौ चार। तो पहले का हरास सॉरी आहरण पर ब्याज जो निकला वो दस हज़ार चार सौ रुपये है। अब दूसरा निकाल लेते हैं, दूसरा निकालेंगे तो यहाँ पर हमें टू लिखना है और काम वही करना है। अब आपने ये समझ लिया कि ये जो बीस हज़ार रुपये है उसको बारह से गुणा करेंगे तो सब में आपको दो लाख चालीस लिखना है। तो यहाँ मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ दो लाख चालीस हज़ार रुपये, ठीक है, आप समझ जाएंगे। ओके, अब हम निकाल लेते हैं छः महीने का। तो सबसे पहले तो आपको दर लिखना है, तो आठ बटे सौ, <clears throat> एक बटे बारह सब में रहेगा, सिर्फ छः महीने का ह्रास, तो यहाँ पर इसके स्थान पर हम सिर्फ छः लिखेंगे, ठीक है। चलिए इसको कटमट करते हैं, छः कम छः, छः दूनी बारह, दो एकम दो, दो चौक आठ, दो जीरो से दो जीरो कटा, गुणा करना है तो दो जीरो का दो जीरो लिखेंगे और चार चौक सोलह की छः, हासिल है एक, चार दूनी आठ और एक नौ। तो अगले में मतलब सेकंड वाले में जो निकला वो है नौ हज़ार छः सौ रुपये। तो दो लाख चालीस हज़ार रुपये गुणित आठ बटे सौ गुणित एक बटे बारह गुणित पाँच दूनी दस में एक जोड़ेंगे ग्यारह बटे दो, काटते हैं तो चार दूनी आठ, चार तिया बारह, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, दो से दो कट गया। अब तीन से इसको काटेंगे तो तीन अट्ठे चौबीस, दो जीरो का दो जीरो कट गया, दो जीरो बचा है मतलब ये आठ सौ है। अब ग्यारह अट्ठे अठासी आपको पता होगा, दो जीरो का दो जीरो। तो इस तरह से हमारी तीन अलग अलग आहरण पर ब्याज की राशि निकल गई। ये है पहला दस हज़ार चार सौ, ये है दूसरा नौ हज़ार छः सौ, ये है तीसरा आठ हज़ार आठ सौ। ये आपको बुक में आसानी से मिल जाएगा, पर चूंकि समझना बस सही था इसमें, कि आहरण पर ब्याज वर्ष के प्रथम माह के प्रथम में आहरण की जाए तो साढ़े छः महीने का ह्रास, मध्य में की जाए उसी माह के मध्य में तो छः महीने का ह्रास, और अगर उसी माह के अंत में की जाए तो साढ़े पाँच महीने का ह्रास, मतलब ब्याज निकलेगा, बार बार ह्रास निकल रहा है मुझसे। ठीक है, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे बढ़ते हैं अब इसका सेकेंड टॉपिक में। तो ये था एक महीने के अनुसार। अब हम अब हम ज्ञात करेंगे तीन तीन महीने वाला। तो आप बस एक पन्ना पलटिए, फिर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन मिलेगा, नेक्स्ट टॉपिक मिलेगा। टॉपिक तो वही है आहरण पर ब्याज। तो हम पन्ना पलट लेते हैं। कंडीशन सिर्फ दो है यहाँ, कंडीशन कितनी है? सिर्फ दो है, सिर्फ और सिर्फ दो। हम्म अगर हमने प्रथम में किया या हमने अंत में किया तो यहाँ पर साढ़े सात महीने का देना पड़ेगा और यहाँ पर साढ़े चार महीने का देना पड़ेगा। क्या देना पड़ेगा? आहरण पर ब्याज। ठीक, तो स्टार्ट करते हैं एग्जाम्पल से। <clears throat> उदाहरण नंबर अब उन्नीस निकाल लीजिए। उदाहरण उन्नीस, चलिए फटाफट इसको सॉल्व कर लेते हैं। उदाहरण उन्नीस, तरन्या और तनिष्का एक फर्म के साझेदार हैं जो लाभ हानि को बराबर बांटते हैं। वर्ष 2010 और 11 के दौरान तरन्या ने प्रत्येक तिमाही के प्रारंभ एवं अंत में बीस हज़ार रुपये आहरित किए और इन आहरणों पर आठ प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से ब्याज लगाया जाता है। तो ब्याज की रकम की गणना कीजिए। ब्याज की रकम की गणना करना है। देखिए, प्रत्येक तिमाही, जब ये बोला जाए प्रत्येक तिमाही, तो बताइए एक वर्ष में तीन तीन महीने कितनी बार आएंगे? चार ही बार होगा, तीन चौक बारह। ठीक है, तो जितना भी अमाउंट होगा, जो भी आहरण की राशि होगी, उसमें आपको चार का गुणा करना है, क्योंकि अगर हर तिमाही कोई आहरण करेगा तो चार ही बार आहरण करेगा। तो यहाँ पर भी अगर राशि को मैं वही रखता हूँ, आहरण की जो राशि है वो अगर बीस से हज़ार ही है, बीस हज़ार ही है, तो अब इसमें हम गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा अस्सी हज़ार रुपये। कितना हो जाएगा? अस्सी हज़ार रुपये। तो हमने किसका गुणा किया इसमें? चार का गुणा किया, क्योंकि हर वर्ष में प्रत्येक तिमाही चार बार ही आएगी, तो चार बार आहरण किया जाएगा तो बीस चौक अस्सी हज़ार रुपये। ये क्लियर है कि हमें इसको लिखना है <clears throat> कार्यविधि में। अब दर कितना है, तो दर मैंने बताया था आठ परसेंट वार्षिक, वही दर है आठ प्रतिशत वार्षिक। चलिए अब निकालते हैं। हम निकालेंगे प्रत्येक तिमाही के प्रथम में आहरण किया जाए तब, प्रत्येक तिमाही के प्रथम में। चलिए तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं। तो हमें ज्ञात है अस्सी हज़ार रुपये की राशि लिखनी है, आठ प्रतिशत की दर लिखनी है और साढ़े सात महीने, तो सात दूनी चौदह और एक पंद्रह बटे दो। उसके बाद आपको एक बटे बारह कॉमन रूप से लिखना ही है, एक बटे बारह। तो काम वही है, बस ये जो कंडीशन थी वो थोड़ी बदल गई। अब तीन चौक बारह, तीन पंचे पंद्रह, चार एकम चार, चार दूनी आठ और दो से दो कट गया। बहुत ही आसान, आसान था। तीन चौक बारह, तीन पंचे पंद्रह, चार दूनी आठ और दो से दो कट गया, सिर्फ पाँच बचा ऊपर में, नीचे का ये जो दो जीरो है वो इसके साथ कट गया, तो जो पाँच बचा वो इनके साथ गुणा कर लेगा।
दो जीरो का दो जीरो, <clears throat> आठ पंचे चालीस। अतः कोई अगर प्रत्येक तिमाही के प्रथम में आहरण करेगा बीस हज़ार रुपये की राशि का, तो उसको पूरे वर्ष का ब्याज कितना लगेगा, चार हज़ार रुपये। ठीक है, सेकंड कंडीशन, <clears throat> अंत में अगर आहरण की जाए तो ये था फर्स्ट कंडीशन, ये है सेकंड कंडीशन। ठीक है, चलिए अस्सी हज़ार रुपये की राशि रहेगी गुणित आठ बट, आठ बट्टे सौ, आठ प्रतिशत की दर रहेगी। आपको महीने लिखने हैं चार दूनी आठ और एक नौ बटे दो गुणित एक बटे बारह, जो कि कॉमन आपको हर बार लिखना है। फिर से तीन तीन नौ, तीन चौक बारह, चार दूनी आठ और दो से दो कट गए, वही काम फिर से हुआ। अब आपको थोड़ा आसान लगेगा। अब दो जीरो से दो जीरो काटना है, तीन से गुणा कर देना है, तो तीन शून्य शून्य, तीन शून्य शून्य, तीन अट्ठे चौबीस, चौबीस सौ रुपये निकल गया। तो अब, अब जो हमने, अब जो हमने निकाला एक का चौबीस सौ और एक का चार हज़ार रुपये। तो इस तरह से आपने इन दोनों को समझ लिया। आहरण पर ब्याज के जो मूल कंडीशन थे वो यही थे। इसके बाद थोड़ा सा और है इसमें, वो उदाहरण नंबर आपको 21 को देखने में ज़्यादा समझ में आएगा। तो उदाहरण नंबर 21 निकालिए, आज आहरण पर ब्याज को पूरा खत्म कर देते हैं। ठीक है, तो चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, समझ ना आए तो वीडियो को फिर से देख लीजिए। योगेश एवं संतोष तीन अनुपात दो के अनुपात में साझेदार हैं, उनकी पूंजी क्रमशः चालीस हज़ार रुपये और तीस हज़ार रुपये है। योगेश तीन हज़ार रुपये वेतन पाने का अधिकारी है और पूंजी पर ब्याज पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से दिया जाता है। आहरण पर ब्याज दिया जाएगा पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से। साझेदारों के आहरण पर ब्याज निम्नानुसार लगाना है। वो कब कब आहरण किए उनका एक समय एक चार्ट में दिया हुआ है। चार्ट है कुछ इस तरह से, ये रहा उनका छोटा सा कॉलम जो कि आपके पास बुक होगा तो आप फटाक से देख सकते हैं। और ये वाला जो सेशन है जिसमें मैं ये सब कुछ लिखता हूँ उसको मैं थोड़ा फास्ट मोशन में कर दूंगा ताकि आपको स्किप करना ना पड़े, आप वीडियो को पूरा आराम से देखें। कॉलम बनाना है योगेश का, संतोष का, जो कि बहुत ही आसान है। आपको लिखना है राशि, ठीक। चलो इस खंड में हम राशि लिख लेंगे। अगले खंड में क्या रहेगा, अगले खंड में आपको उसका समय लिखना है, <clears throat> ठीक। उसके बाद तीसरे खंड में क्या लिखना है, उनका गुणनफल लिखना है, ओके। तो ये वाला है भाई योगेश का, किसका है ये, योगेश का। हम देख रहे हैं योगेश के अकॉर्डिंग क्या होगा, ये है योगेश का। तो राशि था 600, 1000, 1200। अगर मैं 1 फरवरी को आहरण करता हूँ तो दिसंबर में मैं खाता क्लोज करता हूँ, तो जनवरी को छोड़ के फरवरी तक गिनेंगे तो 11 महीने होगा। आप फरवरी से दिसंबर तक गिन लीजिए तो समय 11 महीने का। 1 अप्रैल से लेकर के आपको दिसंबर तक गिनना है तो ये आएगा 9 महीने, क्योंकि जनवरी फरवरी मार्च 3 महीने छूट गए तो 12 में 3 घटाएंगे 9 ही बचा। अगला है अक्टूबर, अक्टूबर नवंबर दिसंबर सिर्फ 3 महीने का ह्रास। तो अब इनका गुणनखंड, इन दोनों का गुणा करना है इसलिए इसका नाम है गुणनखंड। तो ग्यारह छक्के छः साठ, दो जीरो का दो जीरो, नौ एक कम नौ, दो जीरो और ये बारह दूनी चौबीस, बारह तिया छत्तीस, दो जीरो का दो जीरो, ये हुआ खत्म। अब हम देखेंगे फिर से इसी को, ओ हमें ब्लैक में लिखना था राशि, फिर हमें लिखना है समय, फिर हमें लिखना है गुणनफल। चलिए अब हम इसको आगे बढ़ाते हैं। तो दूसरे व्यक्ति का जो राशि है वो है सिर्फ 800, 1400 और 1000 रुपये। अब हम देखते हैं <clears throat> कितना कितना इनका समय काउंट होगा। तो जून, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, 7 महीने का हरास, मतलब ब्याज मुंह में बस गया हरास। सितंबर, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर 4 महीने का, नवंबर दिसंबर सिर्फ 2 महीने का, ठीक। तो आठ सत्ते छप्पन, दो जीरो का दो जीरो, चौदह दूनी अट्ठाईस, चौदह तिया बयालीस, चौदह चौक छप्पन, एक हज़ार दूनी दो हज़ार रुपये। तो ये निकल गया इनका। अब देखते हैं इनका टोटल क्या होता है, इनका टोटल क्या होता है ये चेक करते हैं। तो इनका जो टोटल होगा, 9 में एक दे देंगे 10, 10 15, 15 और 3 18, 18 और एक उन्नीस हज़ार दो सौ रुपये इसका हो रहा है इतना। इसका हम जोड़ेंगे तो पाँच पाँच दस, दस दो बारह, बारह और एक तेरह हज़ार दो सौ रुपये, ठीक है। तो दोनों का <clears throat> जो आहरण की राशि निकली टोटल, वो एक उन्नीस हज़ार दो सौ है, दूसरे का तेरह हज़ार रुपये दो सौ है, तेरह हज़ार दो सौ रुपये है। अब इन पर हम ब्याज निकालेंगे तो ब्याज निकालने का सूत्र है गुणनफल का योग गुणित दर, गुणनफल का योग गुणित दर बटे सौ गुणित बारह, ठीक है। ये आपको याद रखना है, ये सूत्र है, आप इसी से दोनों का निकाल सकते हैं। तो चलिए अगर मैं योगेश का निकालता हूँ तो गुणनफल का योग उसका उन्नीस हज़ार दो सौ रुपये है और ब्याज की दर मैंने यहाँ नहीं लिखा है पर वो शायद आठ परसेंट है, नहीं पाँच परसेंट है, पाँच प्रतिशत, तो पाँच बट्टे सौ बट्टे में बारह भी लिखना है, तो ये रहा बारह, दर था पाँच बट्टे में सौ और बारह लिखना ही है, तो दो जीरो से दो जीरो काट लेते हैं, ठीक। तीन चौक बारह, तीन छक्के अट्ठारह, तीन चौक बारह, चार एकम चार, चार एकम चार, दो बचा चार छक्का चौबीस, सोलह पंचे अस्सी, कितना जीरो है इसमें, कुछ नहीं, बस अस्सी रुपये, जीरो तो जीरो से जीरो के साथ कट गए। तो पहले व्यक्ति का जो ब्याज की राशि निकला वो सिर्फ और सिर्फ अस्सी रुपये निकला। अब दूसरे का निकालते हैं, संतोष का। तो संतोष का निकालेंगे तो उसका है तेरह हज़ार दो सौ रुपये, उसमें भी ब्याज की दर पाँच रहेगा, बट्टे में सौ इसमें भी लिखना है, बारह लिखना है, दो जीरो से दो जीरो कट गए, तीन चौक बारह, ये भी तीन चौक बारह, और ये भी तीन चौक बारह, चार एकम चार, चार एकम चार, ग्यारह पंचे पचपन। तो दूसरे व्यक्ति का जो निकला वो निकला सिर्फ पचपन रुपये। तो ये हमें पता चल गया कि <clears throat> गुणनफल विधि से आहरण पर ब्याज निकालेंगे तो वो काफ़ी कम निकलेगा। अब इसमें कॉलम बनाना पड़ जाता है, जो कि ये रहा कि कितना कितना आहरण किया है प्रति माह के हिसाब से और कितने दिन तक उन्होंने आहरण किया, मतलब उस महीने से लेकर के दिसंबर तक का टोटल राशि उसी से निकलेगा। तो जितने महीने आप काउंट करेंगे उससे उसका गुणा कर-, गुणा करेंगे, उनका योग करेंगे, वो गुणनफल का योग कहलाएगा। दोनों पक्ष में वही काम करना है। उसके बाद आपको ये सूत्र लगाना है, तो इस सूत्र को आप मत भूलिए, इसको याद कर लीजिए, भूलिएगा नहीं। ब्याज निकालने के लिए गुणनफल को योग गुणित दर बटे सौ गुणित बारह।
इस विधि में इसका योग था उन्नीस हज़ार दो सौ, दर है पाँच बट्टे सौ बट्टे बारह, कट फट के आया अस्सी रुपये, इसका आ गया पचपन रुपये। फिर से आपको बता देता हूँ, अगर आपको काटने में दिक्कत होता है तो इसी चैनल पे है बेसिक मैथ्स में बेसिक गणित का मैं क्लास लगाता हूँ, जहाँ पर आप ऐसे छोटे मोटे कटफट बहुत आसानी से सीखेंगे और इसके साथ साथ आपकी जितनी भी गणित की समस्या है वो सब दूर हो जाएगी। तो उसको जा करके वॉच कीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, तो अब आपको ये समझ में आ गया। तो इसी के साथ आहरण पर ब्याज के जितने भी टॉपिक्स थे वो क्लियर हो गए। तो तीन तरह के हमने आज आहरण पर ब्याज का कंडीशन देखा और उनको सॉल्व किया। उदाहरण मेरे ख्याल से 18 से लेकर के 21 तक का हमने प्रश्न सॉल्व किया। आप इसको देखिए, क्रियात्मक प्रश्न बनाइए और हमें कमेंट कीजिए, अपने बनाए हुए क्वेश्चन को हमें टेलीग्राम में भेजिए, ताकि हम ये जान पाए कि हमारा हमारा जो उद्देश्य है आपको सिखाना वो पूर्ण हो पा रहा है कि नहीं। तो आई होप आपको सीखने को मिला, अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर कीजिए, ताकि आपके जैसे जितने भी विद्यार्थी हैं वो इस वीडियो को देख करके सीख पाएँ। आई होप आप शेयर जरूर करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।